अब हम लोग मैंतमेंटिक के क्रिश्चन लेके आए आपको जैसे दिखाई दे रहा है इसे करने का परियास करने काफी इंपोर्टन कुछन है कई एक्जामिनेशन में पूछा गया है कोई भी आप बुक्स वगरा टैनियर वगर उठाएंगे तो उसमें क्रिश्चन देखने को मिलेगा चले बिटा हम लोग स्टार्ट करते हैं क्या कहता है जिनकी आउस्तन एज 28 एरसे कितने बिटा 28 एरसे एक फैम्ली के 5 सदस्यों की आउस्तन आयू 28 वर्ष है आगे कहता है, if one of the member of age 28 years is excluded, यदि उन में से एक member, जिसकी I.U. 20 years है, exclude कर दिया जाता है, भटा दिया जाता है, परिवार से अलग कर दिया जाता है, तो बताइए, बचेवे सदस्यों की, परिवार के अन्य सदस्यों की ओस्तान I.U. क्या हो दूँए? ठीक है? चलिए हम लोग question करते हैं, बच्चा, question किस तरे से है, क्या तब परिवार के 5 members है, मैं आपको दो तरे से question पर समझाऊंगा, ठीक है, पहला एक जो basic है, हर किताब में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, 5 members है, औस्तान I.U. उनके 28 वर्ष है, ठीक है, इसका मतला 28-28 सभी की मान के चला जाए ठीक है, पाल दोनी 10-14, ठीक है, तो टोटल कितना रहता है, 140 वर्ष हो जाता है, कहता है, उन में से एक सदस्य है, एक member है, जो परिवार से अलग हो जाता है, जिसकी I.U. कितनी है, बटा, 20 वर्ष है, परिवार से अलग हो जाता है, तो जहां 5 सदस्य की आउस्ता नहीं, 28 व जो कि टोटल पांच लोग की 140 वर्ष थी, उन में से 20 वर्ष का चला जाता है, अब जो बाकी 4 सदस्य है, उनकी कुल I.U. मानी जो होगी, वोगी 120 वर्ष है, तो औसत क्या होगी, औसत में क्या किया जाता है, टोटल को उतनी संक्या से, उतनी member में distribute कर दिया जाता है, चार से डिवाइड करते हैं, चार ती ये बारा, ठीक है, तो 30 years will be your right answer, ठीक है, तो ये इस तरह से question को किया जाएगा, ठीक है, अगर मैं दूसरा process बताता हूँ, ये तो basic है, जो आपको हर किताब में देखने को मिलेगा, एक second तरीका क्या है, वो मैं आपको यहाँ समझा देता 5 members है, जिनकी औसता नायू कितनी बताई गई है, 28 वर्ष बताई गई है, ठीक है, परिवार में जो सदसे हैं, उनकी औसता नायू 28 वर्ष है, इसका मतलब जो 5 सदसे सबकी आयू 28 वर्ष है, एक सदसे चला जाता है, जिसकी आयू थी बिटा, 20 वर्ष, ठीक है, इसका मतलब क्या है अगर वो परिवार में रहता तो इसकी जो आयू मानी जाए में जाएगे 28 वर्ज तो वसत का मतलब सब समाना है सभी 28-25 प्लिवाज हैं टेकर जब यह परिवार में था तो इसकी आयू था 28 वर्ज जब अलग हो गया तो वास्ता में इसकी जो age है था 20 वर्ष है इसको परिवार में रहने पर कितने का benefit हो रहा था आठ वर्ष का benefit हो था बाहर है तो इसकी 20 वर्ष है और परिवार में है तो 28 वर्ष तो इसको benefit हो रहा था आठ वर्ष का हो रहा था तो यह जब जाएगा तो आठ वर्ष तो रह जाएंगे अब यह आठ वर्ष जो प्लस में 2 इकवल 2 आएगा 30 तो 30 वर्ष होगा यह आपका राइट आंसर होगा तो इस तरह से इस question को किया जा सकता है समझने बात चलिए हम लोग मिलते हैं अपने next video में एक नए question के साथ ओके बाए बस लगए